पार्टनरशिप में आगे क्वेश्चन जो हैं, उन टॉपिक्स को करने के लिए हमें कुछ important points का पता होना ज़रूरी है। तो इस वीडियो में मैं आपको वो important points बता रहा हूँ। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तभी आप आगे क्वेश्चन कर पाओगे, अदरवाइज़ आपको दिक्कत ही आएगी। ठीक है, अभी तक आपने इंटरेस्ट ऑन लोन निकालना सीख लिया है, ठीक है, और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भी आपको आता है, पर इसमें भी कुछ चीज़ें हैं, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग इसमें भी कुछ चीज़ें हैं, और सैलरी एंड कमीशन इसमें भी। तो ये तीनों में कुछ चीज़ें जो हमें करना है, ठीक है ना, ये points इनमें कुछ हैं, तो वो क्लियर अगर नहीं होंगे हमारे तो हम आगे क्वेश्चन इजीली नहीं कर पाएंगे। तो आज हम सबसे पहले इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग से शुरू कर रहे हैं। आपको पार्टनरशिप डीड का मेनली ये पता तो है कि अगर पार्टनरशिप डीड होती है तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ये लोग डिसाइड कर लेते हैं कि हम लोग कितना, हमें कितना इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलेगा। ये डीड में लिखा होता है। ऐसे ही लोन में भी लिखा होगा कि अगर कोई भी पार्टनर फर्म को लोन दे रहा है तो वो कितना इंटरेस्ट ब्याज के साथ लेगा पैसा, ठीक है। ऐसे ही इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, अगर कोई भी पार्टनर ड्राइंग कर रहा है तो उसको कितना इंटरेस्ट फर्म को देना पड़ेगा और उसकी सैलरी क्या होगी, कमीशन क्या होगी, ये सब कुछ मेंशन रहता है। और अगर नहीं है डीड तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं मिलता। अगर लोन उन्होंने चाहे यहाँ कितना लिखा हो, डीड नहीं है तो छः परसेंट ही होगा, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग नहीं मिलेगा, सैलरी और कमीशन भी नहीं मिलती। इसके अलावा एक और पॉइंट है, वो है प्रॉफिट, वो उन सब लोग में इक्वली बढ़ जाता है अगर पार्टनरशिप डीड नहीं है तो। अगर है तो उन्होंने प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो जिस हिसाब से अपना डिसाइड किया है उसी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में उनको दे देते हैं। अब सबसे पहले आता है interest on drawing. Interest on drawing, drawing हमें पता है जो हम अपने पर्सनल खर्च के लिए पैसा बिजनेस से या फर्म से निकालते हैं उसको हम ड्राइंग कहते हैं। अब वो जब ड्राइंग एक पार्टनर कर लेता है तो उसको वो ड्राइंग का पैसा भी फर्म को वापस करेगा, प्लस इंटरेस्ट भी कुछ देगा, तो उसको बोलते हैं इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग। देखो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है, इंटरेस्ट ऑन लोन है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है, ये सारे के सारे कब दिए जाते हैं? थर्टी फर्स्ट मार्च। कब दिए जाते हैं? थर्टी फर्स्ट मार्च को दिए जाते हैं। तो हमेशा ध्यान रखना थर्टी फर्स्ट मार्च को ही ये सब कंक्लूड किए जाएंगे। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग निकालने के लिए हमारे पास दो तरीके हैं। सबसे पहला है रेगुलर बेसिस और दूसरा है इरेगुलर बेसिस। इरेगुलर बेसिस बहुत ही ईजी है, रेगुलर बेसिस थोड़ा कम ईजी है, ठीक है। इरेगुलर बेसिस में क्या है, इसमें सिंपल है, ये इसके फॉर्मूले यहाँ पे लिखे हुए हैं। जैसे इरेगुलर बेसिस का है, जितनी ड्राइंग करी है drawing into rate by hundred, जितना उनका रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो, जैसे छः परसेंट है छः percent, six by hundred into time by twelve, जितना महीने का है उतने हिसाब से हम लगा लेते हैं।
और वहीं रेगुलर बेसिस में टोटल ड्राइंग जितनी भी है और एवरेज टाइम इसमें हम मल्टीप्लाई कर देते हैं, इसमें टाइम बाय ट्वेल्व मल्टीप्लाई करते हैं। अब सबसे पहले हम बात करते हैं इरेगुलर बेसिस होता क्या है। इरेगुलर बेसिस में क्या है कि जो पार्टनर है वो ड्राइंग कभी भी कर लेता है, मतलब उसका जब मन आ रहा है वो तब कर रहा है। उसका एक तारीख को ज़रूरत पड़ गई, एक जनवरी को उसने एक जनवरी को ले ली, फिर उसे दो फरवरी को पड़ी तो उसने दो फरवरी को ले ली, कोई डेट फिक्स नहीं है, ठीक है। जब उसका मन आ रहा है अपनी ज़रूरत के हिसाब से वो ले रहा है, ड्राइंग कर ले रहा है, तो उसको हम बोलते हैं इरेगुलर बेसिस, ठीक है। इरेगुलर बेसिस में दो चीज़ें ध्यान देने वाली हैं। पहला देखो, क्वेश्चन बहुत इजी आता है इसका, इसमें आएगा ड्राइंग, आपको सब दे रखा होगा, ड्राइंग टेन थाउजेंड, ठीक है ना, एट टेन परसेंट, क्लियर है। अगर आपको डेट मंथ्स कुछ नहीं दे रखा है, उसने ड्राइंग कब करी है कब नहीं करी है, तो ऐसे सिंपली आपको दे रखा है तो, तो कोई दिक्कत नहीं है। आपको ऐसे सिंपल दे रखा है क्वेश्चन में तो आप सिंपली इसको निकाल दोगे, टेन थाउजेंड का टेन परसेंट आपने निकाल दिया, ये आ जाएगा हज़ार रुपये, क्लियर है। लेकिन अगर इसी क्वेश्चन को घुमा के और उन्हें यहाँ पे लिख दिया पर एनम, तब तब चीज़ें अलग हो जाएंगी, ठीक है। मंथ्स डेट्स कुछ नहीं दे रखी हैं, बस उन्होंने यहाँ पे पर एनम लगा दिया। पर एनम अगर लग गया है तो आपको ध्यान रखना है जो भी ड्राइंग है वो टेन परसेंट है वो, पर जो मंथ है वो सिक्स बाई ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है। जब भी पर एनम आएगा तो हम छः महीने का ही इंटरेस्ट लगाएंगे, क्लियर है। इंटरेस्ट उतना ही लगेगा जितना पहले था, टेन परसेंट ही है तो टेन परसेंट ही लगेगा, लेकिन अगर पर एनम वहाँ पे लिखा हुआ है तो हम उसको छः महीने का ही लगाएंगे, क्लियर है। क्वेश्चन आपको सिंपली दे देंगे, एक पार्टनर है उसने ड्राइंग करी दस हज़ार रुपये की at the rate ten percent, अगर कुछ नहीं लिखा तो सिंपल है, सीधे निकाल दिया। लेकिन अगर क्वेश्चन में लिखा है ए ने ड्राइंग करी है दस हज़ार की at the rate ten percent per annum, तो उसका इंटरेस्ट निकालो, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग। तो सिंपल सी बात है, पर एनम वहाँ पे लिखा है तो, और डेट कुछ नहीं दे रखी है, एक जुलाई दो जुलाई ऐसा कुछ नहीं दे रखा है, और सीधे ऐसी सिंपल सिंपल लिखा हुआ है, तो आपको सीधे छः महीने का इंटरेस्ट उस पर लगाना है, क्लियर। इतना ही है बस ये इरेगुलर बेसिस में। अब जो रेगुलर बेसिस है उसका मतलब क्या है, एक पर्टिकुलर इंटरवल होता है, जैसे एक जनवरी हर महीने की एक तारीख को ले रहा हो, है ना, या हर छः महीने में ले रहा हो ड्राइंग, या फिर हर चार महीने में ड्राइंग ले रहा हो, यानी कि मंथली ले रहा होगा या फिर क्वार्टरली ले रहा होगा या फिर ये हाफ ईयरली, ठीक है ना।
या फिर हाफ़ ईयरली ले रहा होगा ड्राइंग। तो वो अगर रेगुलर बेसिस पे ले रहा है तो उसके लिए हमें ये चार्ट देखना पड़ेगा। ये रेगुलर बेसिस पे है तो आपको ये चार्ट याद करना है। अभी एक तरीका और है ये पॉइंट कैसे निकालते हैं, बट इजी यही है कि आप इस चार्ट पे ध्यान दो। यही जो यहाँ पे फॉर्मूला है आपको दिख रहा है, टोटल ड्राइंग ऑब्वियसली बात है दस हज़ार यहाँ है तो टोटल ड्राइंग दस हज़ार ही होगी। रेट जितना उन्होंने दे रखा है वो यही है। एवरेज टाइम, एवरेज टाइम जो है वो सारे यही हैं, ठीक है, ये एवरेज टाइम है ये। अब ये हैं क्या, करना क्या है ये अब मैं आपको बताता हूँ। अब देखो ये मंथली है, अगर वो मंथली निकाल रहा है और शुरुआत में निकाल रहा है हर महीने की एक तारीख को, तो कितना इंटरेस्ट पड़ेगा, सिक्स पॉइंट फाइव। अगर वो हर चार महीने में निकाल रहा है, यानी कि क्वार्टरली पैसा निकाल रहा है और बिगनिंग में निकाल रहा है <clears throat> हर महीने की एक तारीख को, तो सेवन पॉइंट फाइव। और अगर वो हाफ ईयरली हर छः महीने में ड्राइंग कर रहा है और बिगनिंग में कर रहा है तो थ्री पॉइंट फाइव। क्लियर है? वैसे ही अगर वो मंथली ड्राइंग कर रहा है, ठीक है ना, और महीने की मिड में कर रहा है, यानी कि पंद्रह तारीख को कर रहा है, तब तो छः परसेंट लगेगा। क्वार्टरली भी कर रहा है तो भी छः परसेंट लगेगा, और हाफ ईयरली कर रहा है तो तीन परसेंट लगेगा। ऐसे ही एंड, एंड कब होता है, थर्टी फर्स्ट या फिर थर्टी, जो भी डेट होगी। अगर वो लास्ट में कर रहा है, लास्ट डेट पे, तो इंटरेस्ट कितना पड़ेगा, फाइव पॉइंट फाइव। क्वार्टरली करेगा तो फोर पॉइंट फाइव, हाफ ईयरली करेगा तो टू पॉइंट फाइव। ये आपको दे रखा होगा क्वेश्चन में कि वो मंथली कर रहा है, कर रहा है, क्वार्टरली कर रहा है या हाफ ईयरली कर रहा है, बिगनिंग में कर रहा है, मिडिल में कर रहा है या फिर एंडिंग में कर रहा है। बिगनिंग कब होगी, एक तारीख को, मिड पंद्रह तारीख को, और एंड तीस या फिर इकतीस को, ठीक है ना। अगर वो मंथ की शुरुआत में कर रहा है तो सीधी सीधी बात है, मंथली निकाल रहा है और एक तारीख को निकाल रहा है तो हर महीने का होगा तो छः percent, six point five percent interest उस पर लगेगा। तो यहाँ पे अगर क्वेश्चन में दे रखा है तो क्वेश्चन कैसा हो जाएगा, ए यहाँ पे आ गया ना, A withdraws, A withdraws ten thousand for his personal use at the rate of ten percent, ठीक है ना, ऑन मंथली बेसिस, ठीक है, मंथली बेसिस है तो हमको पता है अगर मंथली बेसिस और शुरुआत में निकाल रहा है तो हमारा कितना परसेंट लगेगा, सिक्स पॉइंट फाइव। तो यहाँ से सीधे हमने क्वेश्चन देखना है और सीधे सिक्स पॉइंट फाइव यहाँ पे एवरेज टाइम की जगह पुट कर देना है। क्लियर है? अगर वैसे ही मिड में है तो सिक्स कर देना है और वहीं एंड पे कर रहा है तो फाइव पॉइंट फाइव लिख देना है। सिंपल है, ठीक है, कोई दिक्कत अगर इसमें समझ में नहीं आया कुछ तो पूछ लेना।
बहुत ही सिंपल है, आपको क्वेश्चन में सब कुछ दे रखा होगा कि उसने ड्राइंग कब कर रहा है, मंथली कर रहा है, क्वार्टरली कर रहा है, बिगनिंग में कर रहा है, एंड में कर रहा है, वो सब आपको दे रखा होगा। और ये भी बताया हुआ वो पता चल जाएगा अगर क्वेश्चन में साफ साफ लिख रखा है कि वो रेगुलर बेस पे मंथली निकाल रहा है, तो इसका मतलब ये है कि वो रेगुलर बेसिस पे ही निकाल रहा है ड्राइंग अपनी। और अगर कुछ नहीं दे रखा, वो उसको बोल रखा है कि वो ड्राइंग कर रहा है, तो यानी कि वो रेगुलर बेसिस पे कर रहा होगा। बस उस पर ध्यान ये देना है कि पर एनम लिखा है या नहीं लिखा है। अगर पर एनम लिखा है तो हम छः महीने का निकालेंगे, अदरवाइज जितना है उतना परसेंट निकाल के उस पर इंटरेस्ट लगा देंगे। क्लियर है? ये था हमारा इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग। अब इसके बाद हमें देखते हैं, ये है हमारा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। ठीक है, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट किसके लिए बनाया जाता है? It is for every each and every partner, मतलब हर एक पार्टनर के लिए ये बनाया जाता है। अब या तो दो, हमारे पास दो तरीके हैं, है ना। अगर हम अकाउंट बनाना चाहते हैं तो हमारे पास दो तरीके हैं। अब जितने पार्टनर हैं, एक्स पार्टनर है, वाई पार्टनर है, तो हम क्या करेंगे, एक्स अकाउंट बनाएं ऐसे, है ना, फिर ऐसे ही वाई का भी अकाउंट बनाएं, ठीक है ना, तो इतने सारे अकाउंट बन जाएंगे। तो हम इतने सारे अकाउंट ना बना के एक ही में उसको कंक्लूड कर देते हैं। अभी आगे बताएंगे कैसे। तो ये पार्टनर कैपिटल अकाउंट बनाया जाता है और वो ईच एंड एवरी पार्टनर, हर एक पार्टनर के लिए बनाया जाएगा। अब बात आती है वो कैपिटल मेथड की, ठीक है ना। ये कौन कौन से मेथड होते हैं जिनके थ्रू हम पार्टनर्स की कैपिटल निकालते हैं। सबसे पहला मेथड है फिक्स्ड कैपिटल अकाउंट मेथड, ठीक है। फिक्स्ड कैपिटल अकाउंट मेथड, नाम से ही पता चल रहा है इसमें फिक्स्ड होती होगी कैपिटल, है कि नहीं। फिक्स्ड कैपिटल अकाउंट मेथड यानी कि फिक्स्ड होती होगी। और दूसरा है फ्लक्चुएटिंग कैपिटल अकाउंट मेथड, यानी कि इसमें फिक्स्ड नहीं होती होगी, सिंपल सी बात है। अब पहला है फिक्स्ड कैपिटल अकाउंट मेथड। अब इसमें ध्यान देना, कभी भी लिखा हो क्वेश्चन में लिखा हुआ रहता है वैसे कि फिक्स्ड कैपिटल अकाउंट फॉलो कर रहे हैं या फिर फ्लक्चुएटिंग कैपिटल अकाउंट फॉलो कर रहे हैं, क्वेश्चन में मोस्टली लिखा होता है, और नहीं भी लिखा होता तो वो हिंट दे देते हैं, पता चल जाता है। अब जैसे यहाँ पे लिखा है फिक्स्ड कैपिटल अकाउंट मेथड, पहला है मेथड, तो इसको हम इसके लिए ना दो अकाउंट बनते हैं, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट और partners current account. Clear? Partners capital account, partners current account, ये है पहला पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट ये, और पार्टनर्स करंट अकाउंट ये, ठीक है। अभी एक चीज़ मैं आपको क्लियर करता हूँ, एक चीज़ है मान लो <clears throat> सूरज है, ठीक है, सूरज और उमेंद्र है एंड साहिब है, ये लोग मिलके एक बिजनेस चला रहे हैं, ठीक है। ये पार्टनरशिप फर्म इन लोगों ने चला रहे हैं मिलके। अब इन ये लोग कुछ पैसा लगाएँगे, ठीक है ना। इसने एक लाख लगाए, इसने भी एक लाख लगाए, ठीक है ना। और साहिब थोड़ा और अमीर ज़्यादा है तो उसने पाँच लाख लगा दिए, तो अमीर आदमी है, है ना। तो इन लोगों ने यहाँ पे पैसा लगा दिया, ये इनकी कैपिटल हो गई। तो इन्होंने जब शुरुआत में कैपिटल लगा दी है तो इनको हम क्या मान के चलते हैं कि इन्होंने जब लगा दिया है पैसा तो यही इनकी कैपिटल है, हर साल इसको इसी पे ही इंटरेस्ट दे देते हैं, ठीक है ना। और अगर कभी इन्होंने फर्दर कैपिटल इंट्रोड्यूस करी, मतलब जैसे एक लाख की कैपिटल अभी दे दी, अब कभी इनको लगा कि भाई और ज़रूरत पड़ रही है तो सूरज ने पचास हज़ार और दे दिए, ठीक है ना। इधर भी पचास हज़ार आ गए, इधर भी इन लोगों ने भी दे दिए, तो टोटल जो कैपिटल हो गई वो बढ़ जाएगी, ऑब्वियस सी बात है, पचास पचास हज़ार से, ठीक है ना। ये भी एक लाख पचास हज़ार हो जाएगी और ये पाँच लाख पचास हज़ार हो जाएगी, ठीक है ना। तो इस हिसाब से अगर इंट्रोड्यूस करी है तो फर्दर कैपिटल क्लियर है। और इसके अलावा बस यही है इनकी कैपिटल से रिलेटेड चीज़, तो यही आ जाएँगी, है ना। अगर इन लोगों ने कैपिटल विड्रॉ कर ली, एक होता है ड्राइंग करना, ड्राइंग का मतलब है कि उसने पैसा पर्सनल यूज़ के लिए लिया और उस पर कुछ इंटरेस्ट दे देगा और वो पैसा वापस कर देगा या फिर उस पर इंटरेस्ट देता रहेगा, जो भी होगा वो ड्राइंग करेगा अपने पर्सनल यूज़ के लिए। लेकिन अगर उसने कैपिटल निकाल दी तो उसको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कम दिया जाएगा, है कि नहीं। अगर मान लो सूरज ने पचास हज़ार ये बाद में निकाल दिए तो उसको फिर इंटरेस्ट कितने में मिलेगा, एक लाख पे। और अगर उसने पचास हज़ार फिर दे दिए और यहाँ पे जैसे उमेंद्र उसने पचास हज़ार दिए तो उसको इंटरेस्ट कितने में मिलेगा, डेढ़ लाख पे, है कि नहीं। तो इसी तरीके से तो जो कैपिटल है उसको हम कैपिटल अकाउंट में लिख देते हैं। इसलिए फिक्स्ड कैपिटल में दो अकाउंट बनते हैं, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट और partners current account. Partners capital account में इधर पार्टनर की कैपिटल आ जाती है बाय बैलेंस ब्रॉड डाउन, यानी कि जो भी उसका बैलेंस है वो हम ले लेंगे। जैसे यहाँ पे एक्स और वाई हैं, उनका जो भी ओपनिंग बैलेंस है, मतलब इस साल उनकी कैपिटल कितनी है, एक लाख एक लाख, तो एक लाख एक लाख यहाँ लिख देंगे, तो ये आ गई ओपनिंग कैपिटल। अगर उन्होंने इस साल कुछ और पैसा दिया है, ऐड किया है, तो यहाँ पे आ जाएगा बाय कैश या बैंक। अगर उन्होंने चेक से दिया है तो बैंक, और अगर कैश दिया है तो कैश, वो यहाँ पे आ जाएगा। और फिर इनकी टोटलिंग करेंगे और इधर आ जाएगा टू बैलेंस क्रेडिट डाउन, यानी कि क्लोजिंग बैलेंस, और बस ये हो गया। पार्टनर्स कैपिटल में बस इतना ही होता है, उनकी capital, opening capital, closing capital. अगर उन्होंने कुछ फर्दर ऐड कर दिया तो यहाँ लिख देंगे, फिर टोटल कर देंगे। अगर नहीं किया है तो ओपनिंग कैपिटल लिखिए और इधर क्लोजिंग कैपिटल लिखिए और बराबर, सिंपल। इसके अलावा और कुछ नहीं करना है इसमें। पार्टनर्स कैपिटल में यही है, ओके। अगर फर्दर कैपिटल इंट्रोड्यूस होगी तभी ये आएगा, क्लियर है। इसके बाद पार्टनर्स करंट अकाउंट, देखो आप लोगों ने इलेवन क्लास में मैंने आपको बताया पीएनएल आपने अकाउंट बनाया है। पीएनएल अकाउंट में कैसा होता था, यहाँ पे सारी इनकम आती थी, रिसीव्ड वाली जितनी चीज़ें होती थी कंपनी की, तो वो सारी यहाँ आती थी, और यहाँ पे सारे खर्चे आए थे, रेंट वगैरह, इलेक्ट्रिसिटी बिल, वो ऑफिस वाले खर्चे, तो वो सब यहाँ आए थे। अब अकाउंट्स में हमेशा ये सेम ही रहता है, बस ये अकाउंट यहाँ पे चेंज हो रहा है ना, नाम ही तो चेंज हो रहा है। यहाँ पे पार्टनर की कैपिटल है तो पार्टनर का ये यहाँ पे फ़ायदा हो रहा है ना, यहाँ पे बढ़ रही है चीज़ें, तो इसलिए यहाँ पे आई है। यहाँ पे वो क्लोजिंग बैलेंस उसको बैलेंस करने के लिए है कि नहीं है, तो पार्टनर का कैपिटल अकाउंट है। अगर वो बैलेंस विड्रॉ कर देगा तो यहाँ पे माइनस हो जाएगा, क्योंकि लॉस हो रहा है उसको, ऑब्वियस सी बात है। तो क्रेडिट साइड मोस्टली, मोस्टली क्या हमेशा ही फ़ायदे वाली चीज़ें आती हैं और डेबिट साइड हमेशा नुकसान वाली चीज़ें आती हैं। ऐसे ही ये पार्टनर्स का करंट अकाउंट है, तो इसमें इस साइड वो सारी चीज़ें आएंगी जो पार्टनर्स के फ़ायदे की हैं, है कि नहीं। बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, जितना भी उनका बैलेंस है करंट अकाउंट का, ठीक है ना, उसमें दे रखा होता है क्वेश्चन में, वो दिया हुआ होगा, एक्स का कितना है, वाई का कितना है, तो यहाँ पे वो दे देंगे, तो ये आ जाएगा। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, भाई उनको इंटरेस्ट मिलेगा कैपिटल पे तो वो फ़ायदे की चीज़ है, यहाँ आएगी। सैलरी उनको मिलेगी या कमीशन मिलेगा, यहाँ आएगा। रिजर्व में कुछ पैसा है वो भी उनको मिलेगा तो वो भी यहाँ आएगा, ठीक है ना। और देखो इन टू ड्राइंग, ड्राइंग करेंगे तो खर्चा है उनके लिए, है ना, नुकसान है, तो इसलिए इस साइड है। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, ड्राइंग पे इंटरेस्ट देना है वो भी यहाँ आएगा, इसलिए यहाँ है, है ना। अगर कोई लॉस हो जाता है, अब ये देखो ये स्टार लगा रखे हैं बाय प्रॉफिट और टू लॉस, ये बाय प्रॉफिट कहाँ से आए, अभी हमने क्या बनाया था पिछली वीडियो में, पी एन एल एप्रोप्रिएशन अकाउंट बनाया था।
हमने जो लास्ट वीडियो थी उसमें क्या कौन सा अकाउंट बनाया था, पीएनएल एप्रोप्रिएशन अकाउंट हम लोगों ने उसमें बनाया था। तो ये जो प्रॉफिट है, अगर पीएनएल में प्रॉफिट हो रहा है उन लोगों को तो वो प्रॉफिट यहाँ आ जाएगा, एक्स और वाई में यहाँ दे देंगे। अगर पीएनएल एप्रोप्रिएशन अकाउंट में कोई लॉस हो रहा है तो यहाँ डाल देंगे। सिंपल है, ये भी पीएनएल एप्रोप्रिएशन से आया है। क्लियर, समझ में आया? और फिर वही है, बैलेंस कर देंगे इसको और आंसर आ जाएगा। इन दोनों को इधर से जितना भी आ रहा है बैलेंस करेंगे, बस हो गया। पर ये जो प्रॉफिट है, ये सारी की सारी चीज़ें आएंगी और ये प्रॉफिट जो यहाँ लिखा है वो पीएनएल एप्रोप्रिएशन से आएगा। ओके, और अगर उनको लॉस हो रहा होगा पीएनएल एप्रोप्रिएशन में तो यहाँ आ जाएगा, तब प्रॉफिट नहीं आएगा। क्लियर है? तो करंट अकाउंट में उसके जो पार्टनर्स होते हैं उनके सारे फ़ायदे इधर और सारे नुकसान इधर। और पार्टनर्स कैपिटल में बस इतना ही आएगा कि उसका ओपनिंग बैलेंस और क्लोजिंग बैलेंस, और अगर उसने कभी फर्दर कैपिटल इंट्रोड्यूस करी है तो उसको यहाँ लिख देंगे बस, और कुछ नहीं करना। पहला मेथड जो फिक्स्ड कैपिटल मेथड है उसमें बस इतना ही है, ये दोनों खाते। क्लियर है? इसके बाद आता है fluctuating capital account method. Fluctuating मतलब फिक्स नहीं है ऑब्वियसली, तो उसमें क्या करते हैं हम लोग, एक ही में बना देते हैं। ये दोनों खाते अलग अलग थे, यहाँ पे पार्टनर कैपिटल था, यहाँ पे पार्टनर करंट अकाउंट था, ये दो दो खाते थे। फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड अगर वो फॉलो कर रहा है तो हम वो एक ही में कर देंगे। देखो वो सारे जितने भी खर्चे थे यहाँ आ गए, लॉस ये सब वगैरह, और जो बैलेंस ब्रॉट डाउन यहाँ पे आ जाएगा जो कैपिटल का था, अगर उसने फर्दर इंट्रोड्यूस करी है तो यहाँ आ जाएगा, बाकी उसके जितने भी फ़ायदे वाली चीज़ें वो यहाँ आ गई। अगर प्रॉफिट हुआ है तो यहाँ आ जाएगा profit and loss appropriation account से, और लॉस हुआ है तो यहाँ आ जाएगा profit and loss appropriation account से। सिंपल, और कुछ नहीं है इसमें, बहुत ईजी है। अब ये चीज़ें आपने देख ली हैं, आज आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। कल से इसके क्वेश्चन करने स्टार्ट करेंगे। अगर आप लोगों के पास बुक है तो आप लोग कर सकते हो। Third seventeen, eighteen, nineteen, twenty, seventeen के बाद यही वाले क्वेश्चन है सारे, तो आप लोग चाहो तो ये कर सकते हो। अगर ड्राइंग्स पर, ड्राइंग्स वाला जो है क्वेश्चन अगर आपको आता है तो आप ट्राई करना चाहते हो तो ड्राइंग ये हैं फॉर्मूले, आप उनको ध्यान देना, ये चीज़ें ध्यान देना, पर एनम है या नहीं है, रेगुलर बेस पे है या नहीं है, एवरेज टाइम निकालना है तो उसके लिए ये यहाँ पे चार्ट है, है ना, मंथली निकालना है, क्वार्टरली, ये सब है। और मैं तो इसको एक शॉर्ट ट्रिक थी, शॉर्ट ट्रिक क्या बोलें उसको, ये मंथली क्वार्टरली हाफ ईयरली ये तीनों ऊपर रहते हैं, बिगनिंग मिड और एंड ये तीनों इस साइड ही रहते हैं बच्चे ये। तो इसको हम, मैं क्या करता था, इसको डायरेक्टली लर्न करता था। जैसे छः सात तीन छः छः तीन पाँच चार दो, ये एक नंबर की तरह, जैसे किसी का मोबाइल नंबर याद करते हैं, छः सात तीन छः छः तीन पाँच चार दो, इस तरह से याद करो। और पहली लाइन में पॉइंट है, लास्ट लाइन में पॉइंट है, वो पॉइंट जोड़ देना है। अब जैसे छः सात तीन छः छः तीन पाँच चार दो, और ऊपर फिर बाद में पॉइंट लगाना है, ऊपर वाली लाइन में पॉइंट लगा दी, नीचे वाली लाइन में पॉइंट लगा दी। सिंपल है, इसके अलावा और कुछ नहीं करना होता। क्लियर है? अगर आपको याद, आपको किसी और मेथड से याद हो रहा हो तो आप उस मेथड से याद कर लो, पर ये चीज़ें सेम ही रहेंगी, ये एवरेज जो हमारा टाइम है वो इससे निकलेगा। ठीक है? अब जो एवरेज टाइम है इसको निकालने का भी एक फॉर्मूला है। एवरेज टाइम निकालने का फॉर्मूला है time left after first drawing, ठीक है, plus time left after last drawing divided by two. अब अगर कोई इंसान है वो जनवरी से दिसंबर तक कोई कंपनी है, फर्म है, वो जनवरी टू दिसंबर वाला फाइनेंशियल ईयर यूज़ कर रही है, तो अगर वो एक जनवरी को पैसे निकाल रहे हैं, ड्राइंग कर रहे हैं, ठीक है ना, तो पूरे साल अभी तो एक जनवरी को करेगा, तो time left after first drawing है ना, time left after first drawing, तो कितना टाइम बचा है, पूरे के पूरे बारह महीने। क्लियर है? ऐसे ही time left after last drawing, last कब करेगा, दिसंबर में करेगा, एक दिसंबर को, ठीक है ना। तो एक दिसंबर को जब करेगा तो कितना टाइम बचा है, एक महीना, तो प्लस एक महीना डिवाइडेड बाय टू है ना, आ जाएगा thirteen divided by two six point five. ठीक है। अगर देखो अब इसमें एक जनवरी को कर रहा है, यानी कि मंथ के बिगनिंग में कर रहा है, और यहाँ पे सिक्स पॉइंट फाइव आया था तो ये आ गया सिक्स पॉइंट फाइव, ठीक है। तो अगर एवरेज टाइम का कोई फॉर्मूला वैसे पूछते नहीं है, बट अगर पूछ भी लेंगे तो ये उसका फॉर्मूला है, time left after first drawing plus time left after last drawing. पहली ड्राइंग वो कब कर रहा है वो पता करना है, और लास्ट ड्राइंग कब कर रहा है वो देखना है, और दोनों को प्लस कर देना है, उसके बाद सॉल्व करोगे तो भी यही आएगा। अगर ये नहीं करना चाहते हो तो सिंपली ये चार्ट याद कर लो, ठीक है ना, कॉपी पेस्ट कर देना।
सिंपल है। तो आज के लिए बस इतना ही। कल से हम इसके पर्टिकुलर क्वेश्चन करेंगे, ठीक है? और अगला आप लोगों के पास बुक है तो आप लोग खुद एक बार ट्राई करना, कोई दिक्कत होगी तो पूछ सकते हो आप लोग, ठीक है? कल एक बार मैं सैलरी और कमीशन के बारे में बताऊंगा। सैलरी और कमीशन में भी एक पॉइंट है, उसके बाद सारी चीज़ें सॉर्ट आउट हो जाएंगी, फिर हम सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन पे ही ध्यान दे सकते हैं। क्लियर है? ठीक।